नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Kanhaiya GS world में। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे UPSC के बारे में। UPSC यानी कि union public service commission, Hindi में बोलें तो संघ लोक सेवा आयोग। हम लोग इस वीडियो में जानेंगे कि UPSC kya hai और UPSC के माध्यम से जो ias ips का एग्ज़ाम लिया जाता है यह कैसे होता है, एग्ज़ाम कैसे कंडक्ट होता है, और जानेंगे कि UPSC को क्लियर करने के लिए हमें कितने पेपर देने की आवश्यकता होती है और प्रीलिम्स का एग्ज़ाम कैसे होता है, मेंस का एग्ज़ाम कैसे और कितने नंबर का होता है, साथ ही साथ इंटरव्यू कितने नंबर का होता है, इन सब के बारे में हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले UPSC, UPSC का फुल फॉर्म होता है यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन। यह एक ऐसा आयोग है जो कि सिविल सेवाओं की परीक्षा कराता है, जैसे आईपीएस हो गया, ठीक है, IAS हो गया, या फिर आईएफएस यानी कि इंडियन फॉरेस्ट सर्विस हो गया। इन सब सब चीज़ों का एग्ज़ाम कंडक्ट करवाता है UPSC. और जितने भी डिफेंस के बड़े एग्ज़ाम हो गए, चाहे एनडीए वगैरह हो गया, सीडीएस, ठीक है, तो यह UPSC ही कराता है। तो UPSC kya hai, एक आयोग है। और दोस्त, यदि आप चैनल पर पहली बार आएँ तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि आपको ऐसे ही वीडियो यहाँ पर मिलते रहेंगे, और वीडियो को लाइक ज़रूर करें, ठीक है। चलिए देखते हैं। देखिए, UPSC का पेपर यानी कि UPSC पेपर पास करने के टोटल तीन चरण होते हैं। पहला चरण होता है प्रीलिम्स। प्रीलिम्स यानी कि प्रारंभिक परीक्षा। प्रारंभिक परीक्षा को क्लियर करने के बाद मेंस, मेंस दिया जाता है जो कि रिटेन होता है, और उसके बाद तीसरे नंबर पर होता है इंटरव्यू, और इंटरव्यू के बाद डायरेक्ट सिलेक्शन हो जाता है। तो देखिए, सबसे पहले UPSC का जब फॉर्म आता है तो उसको फिल किया जाता है। फिल करने के बाद आपको प्रीलिम्स देने के लिए बुलाया जाता है, और प्रीलिम्स में दो पेपर होते हैं। पहला पेपर होता है सामान्य अध्ययन, ठीक है। सामान्य अध्ययन जो होता है यह कितने नंबर का होता है, तो यहाँ पर देख लीजिए, सामान्य अध्ययन जो होता है इसमें टोटल सौ प्रश्न आते हैं, और सौ प्रश्न टोटल दो सौ नंबर की, यानी कि प्रत्येक प्रश्न दो नंबर का, और इसमें समय मिलता है दो घंटे। इसमें निगेटिव मार्किंग रखी जाती है, और सभी जो प्रश्न होते हैं वह आते हैं ऑब्जेक्टिव टाइप के, ठीक है। प्रीलिम्स वन हो गया, मतलब पेपर वन हो गया। यह एक ही दिन कंडक्ट कराए जाते हैं दो पालियों में। सुबह के पाली में पेपर वन होता है और शाम के पाली में पेपर दो। पेपर दो यानी कि सी सेट। इसमें क्या होता है, तो इसे सामान्य अध्ययन दो का पेपर यानी कि सामान्य अध्ययन टू कह सकते हैं। इसमें भी टोटल सौ, टोटल जो है अस्सी क्वेश्चन आते हैं, और अस्सी क्वेश्चन ढाई टोटल कुल मिलाकर के यह भी दो सौ नंबर का होता है। इसमें भी समय दिया जाता है दो घंटे, ठीक है, और इसमें भी नेगेटिव मार्किंग होती है, और यह भी सारा प्रश्न वस्तुनिष्ठ यानी कि ऑब्जेक्टिव एमसीक्यू प्रकार का प्रश्न आता है। आपको बता दें कि यह जो पेपर टू होता है यह केवल क्वालिफाइंग यानी कि तैंतीस परसेंट इसमें आपको पाना है, इसमें केवल पास करना है, इससे मेरिट का कोई लेना देना नहीं। आपको मेंस में जाने के लिए जो यह पेपर वन है इसी में अधिक से अधिक नंबर को प्राप्त करना होगा।
ठीक है, अब लोगों के मन में आ रहा होगा कितना नंबर पर सिलेक्शन हो सकता है, तो मान के चलिए यदि आपने 50 के आसपास 100 क्वेश्चन में से 50 के आसपास कर दिया तो मेंस के लिए आपको बुलाया जाएगा, क्योंकि जनरली इतने पर ही मेरिट इसकी जाती है। अब देखिए प्रीलिम्स क्वालिफाई होने के बाद आपको मेंस देने का मौका मिलेगा और मेंस में टोटल 9 पेपर होते हैं। कितने पेपर होते हैं? 9 पेपर होते हैं और 9 पेपर होते हैं कुल मिलाकर के 1750 मार्क्स के। ठीक है, और यहाँ पर जब प्रीलिम्स से आप मेंस में आए तो प्रीलिम्स का कोई भी नंबर आगे मेंस के लिए ऐड नहीं होगा। मेंस टोटल 9 पेपर होगा इसमें और 1750 मार्क का। ठीक है, और मेंस यदि क्वालिफाई होते हैं तो आपको इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा और इंटरव्यू टोटल होता है 275 मार्क्स का। इस प्रकार से दोनों को जोड़ दें तो 1750 प्लस 275 is equal to आएगा 2025, यानी कि 2025 नंबर का आपका टोटल पेपर होगा। देखिए यहाँ पर मेंस में क्या-क्या पूछा जाता है, 9 पेपर कौन-कौन से होते हैं, तो इसके बारे में हम लोग देख लेते हैं। मेंस में 2 पेपर होता है, पहले पेपर ए और बी। ठीक है, पेपर ए होता है इंडियन लैंग्वेज का जो कि 300 नंबर का आता है, और पेपर जो 2 है यानी कि मेंस जो है, मेंस में टोटल जो प्रश्न आते हैं सभी आपको लिखने होंगे, हैंड रिटन यानी कि रिटन पेपर होते हैं। और इसका जो पेपर बी होता है वह होता है इंग्लिश का, इंग्लिश का भी 300 नंबर का होता है। और यह जो पेपर ए और बी है यह केवल क्वालिफाइंग आपको करना होगा, इसका कोई भी नंबर जो हमने बताया यहाँ 1750 इसमें ऐड नहीं होगा, इसमें आपको केवल क्वालिफाई करना है। उसके बाद जो पेपर 1 होता है, पेपर 1 होता है एसे यानी कि निबंध, इसमें आपको लिखना रहेगा जो कि आता है 250 नंबर का। फिर इसके बाद होता है पेपर 2, पेपर 2 होता है जी एस वन का जो भी होता है 250 नंबर का। ठीक है, और प्रत्येक दिन में दो-दो पेपर कराए जाते हैं। और यहाँ पर पेपर 3 होता है जिसे जी एस पेपर 2 कहते हैं, यह भी होता है 250 नंबर का। पेपर नंबर 4 होता है जी एस पेपर नंबर जिसे जी एस थ्री कहते हैं, यह भी होता है 250 नंबर का। इसके बाद होता है पेपर 5 जिसे जी एस फोर के नाम से जाना जाता है, यह भी होता है 250 नंबर का। इसके बाद पेपर, अ, फाइव, अ, सॉरी सिक्स और सेवन, ठीक है, जिसे ऑप्शनल कहते हैं, इसमें आप कोई भी अपना एक ऑप्शनल विषय चूज कर सकते हैं। आगे बहुत सारे विषय दिए रहते हैं, जैसे आप हिंदी लेना चाहते हैं, ठीक है, मैथ लेना चाहते हैं, या फिर इतिहास, भूगोल, कोई भी अपना एक ऑप्शनल सब्जेक्ट चूज कर सकते हैं। उसमें दो पेपर होता है, पेपर 1 और पेपर 2, ये अभी ढाई ढाई सौ नंबर का होते हैं, ठीक है, ढाई ढाई सौ नंबर के होते हैं। इस प्रकार से यहाँ पर देखा जाए तो टोटल यहाँ पर 1750 नंबर हो जाते हैं मेंस परीक्षा के। अब आते हैं इंटरव्यू, यानी कि जो यहाँ पर देखिए तीसरा चरण है इंटरव्यू वाला। तो इंटरव्यू के लिए मेंस क्वालिफाई करने के बाद आपको बुलाया जाता है और इंटरव्यू में आपसे क्वेश्चन किए जाते हैं, ठीक है, आपकी पर्सनालिटी टेस्ट होती है। और यहाँ पर यह टोटल होता है दो मार्क का। इस प्रकार से देखें तो मेंस का जो टोटल नंबर है, मेंस का टोटल नंबर हमने कितना बताया, 1750, ठीक है, 1750। और यहाँ पर इंटरव्यू का पेपर का नंबर जुड़ता है 275। दोनों को ऐड कर दे तो यहाँ पर पाँच सात पाँच बारह सात दो नौ एक दस, ठीक है, और एक एक दो, टोटल जो मेरिट बनती है 2025 नंबर से मेरिट बनती है। अब इसका सिलेबस क्या है, क्या पूछा जाता है, इसके बारे में यदि आप जानना चाहते हैं तो हमने लिंक डिस्क्रिप्शन में नीचे दे दिया है, वहां से जा कर के एक डिटेल वीडियो है, वहां से आपका इसका सिलेबस वगैरह सब चीज़ देख सकते हैं, ठीक है। ओवरऑल आपकी मेरिट बनती है 2025 नंबर पे और इसमें आपके नंबर के हिसाब से आपको पोस्ट दी जाती है, IAS, IPS या फिर आईएफएस, या आपके नंबर के हिसाब से डिसाइड किया जाता है। उम्मीद है कि आपको वीडियो बेहतरीन पसंद आया होगा, हमने आपको समझा पाया होगा, ठीक है। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो यहाँ पर सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए और दोस्तों तक शेयर करके बताइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।